Redmi Note 5 Pro के लिए MIUI SR का एक न्यू बिल्ड आया हुआ है और ये जो है Android 13 बिल्ड है। इसके अंदर कुछ चीज़ें फिक्स की गई हैं जो कि बाकी अगर Android 13 वाले जो रोम देख रहे हो MIUI के, उनमें कुछ बग एक्स्ट्रा था। अभी फ़िलहाल इसमें वो चीज़ फिक्स देखने को मिला, जिसके बारे में आगे मैं आपको बताऊंगा। और जैसे कि हाइपर ओएस का भी बिल्ड आया है तो इसके बाद उसका भी रिव्यू करूंगा। और ये नॉन रिपार्टीशन बिल्ड है तो Installation नॉर्मल ही रहेगा। डिस्क्रिप्शन पे रिकवरी और Installation वीडियो मिल जाएगा, तो एक बार देख लेना अगर आपको इंस्टॉल करना नहीं आता तो। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वैसे कस्टमाइजेशन में ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं MIUI SR के कस्टमाइजेशन पहले की रिव्यूज़ में ऑलरेडी मैं कंप्लीट कर रखा हूं। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले चलते हैं माई डिवाइस में, और जैसे कि MIUI SR का ये बिल्ड है, डिटेल इन्फो के अंदर चलते हैं तो बाकी के स्पेक्स जो है हम देखते हैं। तो एंड्रॉयड वर्जन 13 है, सिक्योरिटी पैच आपको जनवरी 2023 का मिलेगा और MIUI SR का 14.0.5 बिल्ड है। एंड यहाँ पे जो कर्नल है वो आपको एक्सटेंडेड का मिलता है जो कि वर्जन 88 है और ओल्ड कैम्प कर्नल है ये 4.4 बेस्ड। आप चलते हैं MIUI SR customization में, तो यहाँ पे आप देखोगे तो MIUI SR lab style सबसे पहले मिलता है, यानी कि इसका पूरा MIUI SR customization जो है इसका पूरा स्टाइल ही चेंज हो जाएगा। तो चेंज करके जैसे हम वापस सेटिंग में जाएंगे अब यहाँ पे, तो MIUI SR आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आप देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से इसका स्टाइल जो है आप यहाँ पे चेंज कर पाओगे। सिंपली बस आपको पूरी तरीके से होम पे जाना है, वापस आना है, ये जो है अप्लाई हो जाता है। तो इस तरीके से जो है चेंज होगा। एंड अप्लाई चेंजेस भी दिया गया, अगर आपका चेंज करना है कुछ भी यहाँ पे आप चेंज करके अप्लाई चेंजेस कर सकते हो। MIUI 13 का कंट्रोल सेंटर स्टाइल भी थोड़ा सा आप यहाँ पे चेंज कर पाओगे अलग अलग स्टाइल में। तो यहाँ पे कुछ स्टाइल्स दिए गए हैं, तो इस तरीके से आप यहाँ पे चेंज कर पाओगे। कुछ कुछ में सिस्टम यूआई जो है रिस्टार्ट होगा क्योंकि ये जो है अप्लाई होता है, और अप्लाई जो है होने के बाद में जब आप देखोगे तो आपका ये कंट्रोल सेंटर चेंज रहेगा। तो काफ़ी जगह जो है चेंज करने के बाद इस तरीके से सिस्टम यूआई जो है रिस्टार्ट होगा अप्लाई होने के लिए। और जैसे कि अप्लाई हो चुका, कुछ इस तरीके से सब जो है यहाँ पे मिल रहा है। इस तरीके से मोनेट भी इनेबल कर सकते हो, वॉल्यूम में भी एंड सिस्टम ऐप्स में भी मोनेट ऐप आइकन। एंड फिर नीचे आओगे तो न्यू कंट्रोल पैनल का टोगल यहाँ पे कॉलम्स के लिए मिलेगा और यहाँ पे पूरा कस्टमाइज़ कर सकते हो टाइल्स को, जो MIUI 13 वाले यहाँ पे जो टाइल्स दिए हैं उनको आप कस्टमाइज़ कर पाओगे। और साथ साथ टोगल के लिए भी कस्टमाइज़ है और सीक बार कस्टमाइजेशन भी मिल जाता है, तो सीक बार को भी आप कस्टमाइज़ यहाँ पे कर पाओगे, इसके लिए भी दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक एक ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है स्ट्रोक स्ट्रेंथ के लिए। स्टेटस बार कस्टमाइजेशन के अंदर आओगे तो यहाँ पे जो है 100 सेकंड इनेबल कर पाओगे, iOS style, volume panel and status bar style भी चेंज कर पाओगे इसके अंदर में आप। एंड स्टेटस बार पे लोगो भी लगा सकते हो, इसके लिए भी दिया गया कुछ यहाँ पे लोगोस। एंड नॉच स्टाइल हो गया, तो ये सब दिया हुआ है। अब आता है नेविगेशन बार स्टाइल चेंज करने के लिए, जैसे कि बैटरी स्टाइल हो गया, वोल्टी आइकन हो गया, सिग्नल आइकन हो गया, वाईफाई आइकन हो गया, ये सब के लिए भी यहाँ पे मिल जाता है ऑप्शन। और चार्जिंग कस्टमाइजेशन में तो कलर्स आप चार्जिंग जो है चेंज कर पाओगे, बिल्कुल आप अलग अलग सर्कल्स में आपको अलग अलग कलर देखने को मिलेगा, स्टार्टिंग सर्कल में कैसा रखना है ये सब आप चेंज कर पाओगे। Notification and lock screen customization के लिए मिला है यहाँ पे सेटिंग्स, जिसके अंदर आपको कुछ इस तरीके के जो है सेटिंग्स मिल जाएगी। तो काफ़ी कुछ है, हालांकि सिमिलर सी सेटिंग्स पहले जो है कंप्लीट एक रिव्यू कर रखा हूँ, इसलिए आप उतना ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ। बाकी dial and call incoming call के लिए भी कस्टमाइजेशन है कि मिस कॉल का कलर कैसा होना चाहिए, आप अपने हिसाब से सेट कर पाओगे। आप देख सकते हो नीचे पूरा ऑप्शंस दिया गया है। लॉन्चर कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पे मिलेगा, but launcher main home screen वाले पे जाओगे सेटिंग में तो वहाँ पे और भी ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि मोडेड लॉन्चर आपको मिलता है यहाँ पे। एंड फिर नीचे पल्स की सेटिंग्स है, जेस्चर एंड एनिमेशन सेटिंग्स मिल जाता है, तो यहाँ पे ये जो है दिया हुआ है। और फिर नीचे मिसलिनियस है, जिसमें एम आई अकाउंट को आप शो कर सकते हो एंड हाइड भी कर सकते हो, थीम का सर्वर चेंज कर सकते हो, सिक्योर ऐप स्क्रीनशॉट है, रिप्लेस कर सकते हो स्क्रीन टाइम को, एंड स्पूफ गेम्स भी मिल जाता है इसके अंदर में। तो ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे रहेंगे। कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर वैसे कास्ट का बग रहेगा, लेकिन क्विक शेयर मिल जाता है और काम कर रहा है। वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन के अंदर अगर आते हो तो फिर यहाँ पे सबसे पहले तो वॉलपेपर की अगर बात करें तो ये कुछ वॉलपेपर यहाँ पे रहने वाले हैं, तो ये सभी वॉलपेपर इसके साथ आते हैं। हालांकि जो वॉलपेपर यूज़ करो इसके साथ ही आता, अलग से मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ। एंड थीम जैसे कि इंपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे, एंड थीम सर्वर आप चेंज कर सकते हो इसके अंदर, तो इंग्लिश में भी यहाँ पे रहेगा बिल्कुल। Always on display and lock screen के अंदर ऑलवेज ऑन तो काम नहीं करेगा, टैप टू बैक वर्किंग है। और फिर नीचे यहाँ पे जो है लॉन्च कैमरा ये सब रहेगा। डिस्प्ले के अंदर जाने के बाद में यहाँ पे ब्राइटनेस लेवल आपका ऑटो ब्राइटनेस काम कर रहा है। एंटी फ्लिकर मोड हमारे काम का नहीं, बट यहाँ पे जो आपको बताया था दूसरे वाले रोम्स में Android 13 में प्रॉब्लम वो था रीडिंग मोड का, कि ऑन तो होता था लेकिन ऑफ करते टाइम प्रॉपर ऑफ नहीं होता था, जो कि यहाँ पे फिक्स हो चुका, प्रॉपर ऑफ होता है ये, तो अब दिक्कत ये वाली नहीं है। एंड फोर्स एफ पी एस भी है, एम आई ए आई इमेज वाला तो हमारे काम का नहीं, ग्लव मोड में हमारे काम का नहीं। एंड साउंड के अंदर में यहाँ पे वाइब्रेशन काम कर रहा है, बट जो साउंड इफेक्ट है इसका आपको बग मिलेगा, ये बिल्कुल भी वर्क नहीं करता है, तो इसका आपको यहाँ पे बग मिलेगा। और फिर आता है नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर, जिसमें यहाँ पे control center old and new कर पाओगे। स्टेटस बार में जाओगे तो कनेक्शन स्पीड आप इनेबल कर सकते हो यहाँ से। और होम स्क्रीन ये है जिसमें आप देख सकते हो बिल्कुल काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पे लॉन्चर पे मिलने वाला, तो पूरा मॉडेड ही लॉन्चर यहाँ पे मिलेगा, तो कस्टमाइजेशन काफ़ी ज़्यादा रहने वाली है। और रिसेंट स्टाइल भी आयु स्टाइल वाला भी कर पाओगे। और ऊपर ही जो है सिस्टम नेविगेशन भी है, जिसमें आप बटन या फिर जेस्चर का यूज़ कर सकते हो यहाँ से चेंज करके। तो ये जो है बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है यहाँ पे।
एंड फिंगरप्रिंट सेटिंग्स में आते हैं यहाँ पे फेस अनलॉक में, तो यहाँ पे फेस अनलॉक में एक प्रॉब्लम देखने को मिला है, कांट लोड कैमरा जो है ये बार बार दिखा रहा है, कई बार ट्राई किया रिस्टार्ट करके भी, तो ये प्रॉब्लम मेरे हिसाब से इसके अंदर है, क्योंकि यहाँ पे जो है ये दिक्कत आ रही है। तो आप देखोगे तो यहाँ पे जो है लोड नहीं कर रहा है कैमरे को, तो ये एक दिक्कत देखने को मिली है। वैसे अगर फिंगरप्रिंट की बात करें तो इसका रिस्पॉन्स अच्छा है, फिंगरप्रिंट अच्छे तरीके से काम कर जा रहा है, इसको लेकर के हालांकि दिक्कत हमें देखने को यहाँ पे नहीं मिली है और बिल्कुल ये प्रॉपर वर्किंग है, लेकिन फेस अनलॉक ये ऐड नहीं हो रहा है। और सिक्योरिटी के अंदर चल के थोड़ा सा यहाँ पे आपको इंक्रिप्शन दिखा देता हूँ। मोर सिक्योरिटी में यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग में जाना है, उसके बाद आना है सबसे नीचे जो है यहाँ पे आपको मिलेगा मोर सिक्योरिटी का ऑप्शन, और यहीं पे इंक्रिप्शन है, जो कि ये रोम जो है बाय डिफॉल्ट डिक्रिप्टेड आता है। और अब चलते हैं बैटरी की तरफ। तो बैटरी बैकअप की अगर बात करें तो बैटरी बैकअप ठीक ठाक सा लगा है, ज़्यादा तगड़ा बैटरी बैकअप नहीं है इसके अंदर में, जो कि बाकी के Android 13 में अगर हम देखें तो ज़्यादा तगड़ा बिल्कुल एकदम नहीं मिल रहा है अभी फ़िलहाल तो, लेकिन ठीक है इस बार थोड़ा इंप्रूव सा मुझे लगा इस बार बैटरी। चार्जिंग देखोगे 65% चार्ज करने में 3 आवर का टाइम जो है यहाँ पे लगा है। और बैटरी ड्रेन की बात करें तो 77% नाइट में था, मॉर्निंग में 74% मिला था, जो कि करीब यहाँ पे देखें तो 3% के करीब का बैटरी ड्रेन नाइट में मिला है, जो कि इतना तक तो नॉर्मल ही कहा जाएगा नाइट में अगर इतना ड्रेन हो रहा तो। ऐप्स के अंदर डुअल ऐप ऐप लॉक वर्किंग है, बाकी सिक्योर ऐप भी है, जो कि ऐप इंस्टॉल करोगे तो फिर ये जो है स्कैन भी करेगा। एंड एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद लैंग्वेज में जाते हैं तो इसके अंदर में आपको जो है मल्टीपल लैंग्वेज का सपोर्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आता है, लेफ्ट वाले में तो फॉन्ट में चले जाओगे, बाकी राइट वाले में क्लिक करोगे तो ये जो है डायरेक्ट आपको लैंग्वेज में ले जाएगा। और लैंग्वेज इसके अंदर इंडोनेशियन लैंग्वेज भी अवेलेबल है और आप देख सकते हो ये सभी लैंग्वेज। और कीबोर्ड इन्हेंस, इन्हेंस कीबोर्ड भी है, जिसमें डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट करोगे तो कीबोर्ड के नीचे जो स्पेस होता है वो हाइड हो जाएगा। एंड रीजन चेंज नहीं कर सकते, जो है वही रहेगा। And floating window, memory extension है यहाँ पे, बाकी फिर यहाँ पे वीडियो टूल बॉक्स ये सब है। एंड अकाउंट एंड सिंग है। वैसे ही अगर आप रोम इंस्टॉल करो जब प्ले स्टोर शो ना करे अगर, तो यहाँ जो है बेसिक गूगल सर्विसेज को एक बार इनेबल कर लेना, तो आपका प्ले स्टोर शो करने लग जाएगा अगर शो ना करे तो। और यहाँ पे ऐप वोल्ट वही चाइनीज़ स्टाइल में आपको मिलेगा। यहाँ पे विजिट्स भी जो है चाइनीज़ में है, तो काफ़ी सारे विजिट्स रहने वाले हैं। और फिर आता है यहाँ पे सुपर आइकन की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे चलते हैं, थोड़ा सा आपको दिखा दे कि पेड वाला अनलॉक है या फिर नहीं। तो यहाँ पे पेड वाले जो हैं वो आपको बिल्कुल यहाँ पे अनलॉक्ड मिल जाते हैं, तो यूज़ कर पाओगे आराम से। फोल्डर एडिट ये भी जो है यहाँ पे काफ़ी मिलेंगे। अब कंट्रोल सेंटर के अंदर अगर बात करें तो इस रोम की अगर यूआई की बात करें कंट्रोल सेंटर में थोड़ा सा, तो थोड़ा सा लैग करता है। वैसे रोम को फ्लश जब करना तब ज़्यादा ज़्यादा लैग करेगा, तो सेटल होने के लिए थोड़ा टाइम दे देना, उसके बाद थोड़ा बेटर हो जाता है। तो है भी बिल्कुल खतरनाक वाला जो लैग होता है एक, वो वाला देखने को नहीं मिलता। और टाइल्स यही सभी हैं फिलहाल, और एक्स्ट्रा नहीं है।
वॉल्यूम पैनल यहाँ पे वो जो है आपको यहाँ पे फोर पैनल के साथ मिलेगा। और पावर मेन्यू तो नॉर्मल देखने को यहाँ पे मिलता है, बट सेटिंग से आप एक्सटेंड कर सकते हो, ऑप्शन मिलता है, तो एक्सटेंड पावर मेन्यू इनेबल कर लेना। बाकी ऐप ओपनिंग एनिमेशन में देखोगे तो थोड़ा सा स्लो है, थोड़ा जिटरी सा देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ भी अगर बात करें तो ये भी जो है पहले थोड़ा ज़्यादा कर रहा था जब रोम फ्लश किए थे, तो काफ़ी टाइम के बाद जो है यहाँ पे थोड़ा ठीक हुआ है। तो एनिमेशन में थोड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा रोम फ्लश करने के कुछ घंटे बाद। बाकी one point four G B free मिल रहा है, फोर जी बी वेरिएंट है मेरा डिवाइस। और कॉलिंग के अंदर तो ऐसे आपको कैरियर वीडियो कॉल का बग मिलेगा, वाईफाई कॉलिंग का भी बग मिलेगा, और जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर है अच्छे से काम कर रहा है, कॉल रिकॉर्डिंग भी बिल्कुल अच्छे तरीके से वर्किंग है, इसको लेके भी कोई दिक्कत नहीं है। और ब्लूटूथ डिवाइस वो भी आपका मीडिया एंड कॉलिंग दोनों पे ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और अब चलते हैं कैमरे की तरफ। तो कैमरा MIUI वाला मिलता है, जिसमें आपका यहाँ पे वाटर मार्क का बग रहेगा, पोर्ट्रेट मोड का बग है, मोर के अंदर पैनोरमा मोड का बग मिल जाएगा। बाकी नॉर्मल पिक्चर क्लिक कर पाओगे और जो वीडियो रिकॉर्डिंग है वो ten eighty sixty F P S तक आराम से आप यहाँ पे कर पाओगे। तो हो सके तो जी कैम भी इंस्टॉल कर लेना, जी कैम अच्छे से काम करे तो वीडियो रिकॉर्डिंग, पिक्चर क्लिक या फिर आप यहाँ पे जो है पोर्ट्रेट मोड, ये सब आप यूज़ आराम से कर पाओगे। एंड इसके अंदर अब बात करें प्ले स्टोर के बारे में, तो प्ले स्टोर जो है यहाँ पे बिल्कुल सर्टिफाइड आता है, तो सेफ्टी नेट पास रहेगा, इसको लेके दिक्कत नहीं है। और फिर यहाँ पे एफएम भी दिया हुआ है, जो कि ईयरफोन लगाओगे तो यूज़ कर पाओगे। बाकी गैलरी की बात करें तो गैलरी के अंदर क्या है कि एडिटर इसके अंदर इंस्टॉल ही नहीं है, आप देख सकते हो बार बार डाउनलोड का बताएगा। तो मैनुअली जो है MIUI गैलरी का जो एडिटर है वो डाउनलोड करके इंस्टॉल कर देना, तब एडिटर में जा पाओगे आराम से। एंड एसडी कार्ड को लेके कोई दिक्कत नहीं है भी, जैसे कि कुछ अपडेट पहले फिक्स हुआ था तो इसको लेके भी कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ पे अच्छे तरीके से काम कर रहा है ये। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग में वही नाइन्टी प्लस तक फ्रेम रेट मिलेगा। और फिर यहाँ पे ओके गूगल का बग रहेगा। बाकी गूगल फ़ोटो इंस्टॉल कर लेना अगर आपको अनलिमिटेड स्टोरेज चाहिए, क्योंकि यहाँ पे अनलिमिटेड स्टोरेज का सपोर्ट मिल जाता है। अनलिमिटेड स्टोरेज आपको यहाँ पे गूगल फ़ोटो के अंदर में देखने को मिल जाएगा। अब एंतुतु स्कोर देखोगे तो two lakh eleven thousand eight hundred twenty seven हमें स्कोर जो है मिला है। और C P U throttle eighty three percent मिला है। और इसका जिप स्कोर मैक्स में one lakh thirty two thousand है, एवरेज स्कोर one lakh twenty two thousand जो है हमें यहाँ पे मिला है। गीक बेंच सिक्स के अंदर सिंगल स्कोर टू नाइन एट है और मल्टी स्कोर में वन वन टू फोर जो है स्कोर हमें यहाँ पे मिला है। अब यहाँ पे बूट होने में थोड़ा सा टाइम लेता है और बूट एनिमेशन भी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का जो है ये बूट एनिमेशन हमें इसके अंदर में मिलने वाला है। तो ये जो है बूट एनिमेशन रहेगा। और जैसे कि आपको स्टार्टिंग में बताया ये रोम जो है नॉन रिपार्टीशन है, तो नॉर्मल रिकवरी भी आप यूज़ करके आराम से इंस्टॉल कर पाओगे। बट हमेशा ज़्यादातर रेकमेंड करता हूँ कि ऑरेंज फॉक्स ही यूज़ करो, ज़्यादा बेटर है, जो कि डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक उसकी दे दूंगा, वही ऑरेंज फॉक्स रिकवरी यूज़ करना ज़्यादा बेटर रहेगा और आराम से इंस्टॉल कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं। Installation में डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसी को देख के आप इंस्टॉल कर पाओगे।
अब गेम टर्बो की अगर बात करते हैं तो गेम टर्बो आपको कुछ इस तरीके का मिलेगा। वॉइस चेंजर का आप यूज़ यहाँ पे कर पाओगे इसके अंदर में। और अगर बात करते हैं इसके ग्राफिक के बारे में तो स्मूथ पे तो एक्सट्रीम प्लस अनलॉक मिलता है, बट हमारे काम का है नहीं वो, एक्सट्रीम तक हम खेल पाएंगे। एंड यहाँ पे जो है बैलेंस पे जो है हाई और एच डी पे हाई तक रहेगा, उसके आगे अनलॉक नहीं है। तो स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे हम यहाँ पे खेलेंगे। बट अगर बात करें गेमिंग को लेकर के तो गेमिंग फिर भी इसके अंदर उतनी अच्छी नहीं है। तो गेमिंग यहाँ पे ठीक ठाक कह सकते हो, ज़्यादा अच्छी आपको गेमिंग नहीं मिलने वाली। ओके ओके से ओके ओके भी नहीं कह सकते, थोड़ा सा क्लासिक में ज़्यादा ही लैग करने लग जाता है। तो गेमिंग के मामले में मेरे हिसाब से तो आप इग्नोर ही करो, अभी गेमिंग उतनी अच्छी आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाली। बट कस्टमाइजेशन या बाकी के अगर सेटिंग्स देखोगे ज़रूर अच्छे हैं। और एनिमेशन में भी स्टार्टिंग में काफ़ी हैवी लग करता है, बट बाद में कुछ घंटे बाद अगर आप देखोगे तो थोड़ा थोड़ा जो है इंप्रूवमेंट आपको देखना स्टार्ट हो जाएगा और एनिमेशन भी पहले से काफ़ी बेटर हो जाता है। तो फिर भी थोड़ा बहुत लैग करता है काफ़ी हल्का, लेकिन वो हैवी वाला लैग देखने को आपको नहीं मिलेगा। इसलिए अगर रोम फ्लश करते हो इसको तो कम से कम सेटल होने के लिए पाँच से छः घंटे का टाइम दे देना और यूज़ करोगे तब आपको थोड़ा सा फ़र्क भी देखने को मिलेगा। तो बस यही था आज की इस वीडियो में। एंड वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.